कोरोना काल ने हर तरह से आम जनजीवन पर गहरा प्रभाव डाला था। नकारात्मक समय काफी लोगों के लिए सकारात्मक रोशनी का जरिया जरूर बना, मगर फिर भी बच्चों की पढ़ाई लिखाई पर संक्रमण काल का असर बुरा ही माना जाएगा। स्कूलों से दूर बच्चे घरों में रहकर ही पढ़ने और नई चीजें सीखने को मजबूर थे, मगर अब कोरोना की लड़ाई खत्म हो चुकी है। इसी क्रम में स्कूलों में तरह तरह के कार्यक्रम भी आयोजित किए जा रहे हैं। हल्द्वानी स्थित शेमफोर्ड सीनियर सेकेंडरी स्कूल में भी बच्चों की प्रगति के लिए कार्यक्रमों का सिलसिला शुरू हो गया है। इस बार स्कूल में छात्र छात्राओं के लिए पुस्तक मेले का आयोजन किया गया। तीन दिवसीय मेले का शुभारंभ बीते गुरुवार यानी तेरह अक्टूबर को हुआ था। ये कहा और माना भी जाता है कि छोटी उम्र में ही भविष्य का निर्माण शुरू हो जाता है। किताबें मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखने और व्यक्तित्व निर्माण में अहम भूमिका निभाती हैं। मनोचिकित्सक भी बताते हैं कि किताबों से बच्चों का दूर रहना उन पर नकारात्मक असर डाल सकता है। ये बात भी किसी से छिपी नहीं है कि आज के दौर में बच्चों को छोटी उम्र से ही मोबाइल फोन इस्तेमाल करने की लत लग जाती है, जिस वजह से उनके किताबों से दूर होने के चांस बढ़ जाते हैं। ऐसे में शिक्षकों, अभिभावकों, समाज और खासकर विद्यालयों की भूमिका भी अहम हो जाती है। हल्द्वानी शेमफोर्ड स्कूल में बच्चों का किताबों के प्रति रुझान बढ़ाने की दृष्टि से वर्ल्ड विजन पब्लिकेशन द्वारा तीन दिवसीय पुस्तक मेले का आयोजन किया गया। बता दें कि मेले में story books, non fiction, activity books, science and study skills books, encyclopedia, autobiography आदि कई तरह की किताबें रखी गईं। इस मौके पर चेयरमैन दया सागर बिष्ट और प्रधानाचार्य संतोष पांडे ने कहा कि भविष्य निर्माण के लिए किताबें पढ़ना अति आवश्यक है। आने वाले समय में भी ऐसी गतिविधियां स्कूल में कराई जाएंगी।
हमारे स्कूल में तीन दिन का बुक फेयर वर्ल्ड विजन के कोलैबोरेशन में किया गया है और इसमें बहुत अच्छा रिस्पांस बच्चों का देखने का मिला है। क्लास वन से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, विजिट किया है।
एक सेटिस्फेक्शन है, दो साल के कोरोना के बाद पहली बार हमने फिर से वापस से फिजिकल लाइब्रेरी की तरफ गए हैं, जहां बच्चों ने बुक्स, हर बुक को खोल करके देखा है, उनकी अपनी एक चॉइस उसमें क्रिएट हुई है और आज बच्चे उसमें अपनी पसंद की बुक्स को ख़रीदने जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं चीज़ों पर कि मोबाइल और टीवी इन सारी चीज़ों से भी बच्चे उतना ज़्यादा इफेक्टेड नहीं हैं। यदि हम उन्हें एक प्लेटफॉर्म दें इन बुक्स को पढ़ने का, समझने का और ऐसे आयोजन करते रहें तो डेफिनेटली वो बुक्स को भी पढ़ेंगे। बुक पढ़ने से उसके अपने थॉट्स क्रिएट होते हैं, वो किसी दूसरे के विज़न को नहीं देखता है। आप ऑनलाइन किसी चीज़ को देखते हैं, किसी को सुनते हैं तो आप सिर्फ उसकी बात को समझ रहे हैं। जब बच्चा किसी टेक्स्ट को पढ़ रहा है तो उसके पास अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि वो उस तर, उस टेक्स्ट को किस तरीके से समझ रहा है और यहाँ से उसको कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी भी चीज़ों पर मिलती है, क्योंकि अपनी एक सोच डेवलप होती है उसकी। चिंताजनक नहीं है क्योंकि शायद हम उनको इतनी सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं करा पा रहे हैं। हमारे ने हमने दोनों चीज़ें उनके लिए ओपन रखी हैं, बुक्स भी एंड मोबाइल्स भी, बट मोबाइल्स फ्रीक्वेंटली वो यूज़ करें क्योंकि हम उन्हें ज़्यादा दे पा रहे हैं। और घरों में लाइब्रेरी हो, स्कूल्स में लाइब्रेरी हो, ऐसे बुक फेयर का आयोजन शहरों में हो, स्कूल्स में हो, रेगुलरली हो, तो डेफिनेटली बच्चा इंजॉय कर रहा है उस चीज़ों को। और इस तीन दिन का जो बुक फेयर हमारे यहाँ हुआ है उसमें ये चीज़ें हमने देखी हैं।
अब मोबाइल ज़्यादा हो रहा है, तो कितना महत्व आपको लगता है कि बुक अभी भी रहेंगे बच्चों के?
बिल्कुल, बुक्स तो हमारे प्रारंभिक एशियन टाइम से, इतिहास से हमारे पास, हमारे पुराणों में इसका जिक्र है। किताबों से ही हमें उसके इतिहास के बारे में जानकारी मिली हुई है। आगे भी बुक्स का कोई तोड़ नहीं है। किताबें, पुस्तकें हमारी सच्ची मित्र हमेशा रही हैं। बच्चे हमने पढ़ा, हमारे नेक्स्ट जनरेशन ने पढ़ा, हमसे पहले वाली पीढ़ी ने पढ़ा, तो एक इसका तो कभी कोई, मैं समझता हूँ कि कोई तोड़ नहीं है और कोई इसका कभी मोबाइल या इंटरनेट या इसका कभी रिप्लेसमेंट नहीं है।
सर बुक।
और क्या मान के चलिए कि बच्चों में, आज के बच्चों में जो स्कूल्स का, सभी स्कूलों का जो ट्रेंड है, जो बच्चों का जो हमारी नई जो एजुकेशन पॉलिसीज़ हैं, उसमें बुक्स का बहुत बड़ा योगदान है और बच्चे इस बात को समझते हैं और कहीं ना कहीं बच्चों को बुक्स के प्रति बहुत रुचि है। जैसे कोरोना के बाद स्कूल्स खुले हैं तो या एडमिशन्स के मामले में हो या बच्चों की क्लासरूम स्टडीज बारे में, बच्चों में और अभिभावकों में काफ़ी रुचि है और काफ़ी बढ़ चढ़ कर बच्चे इस बुक स्टॉल का बेनिफिट ले रहे हैं, बुक फेयर में शामिल हो रहे हैं और उसका आयोजन किया।